नमस्कार, प्रयास ऑनलाइन निःशुल्क क्लासेज में आपका स्वागत है। इससे पहले हम सात वीडियो इस टॉपिक के पढ़ चुके हैं। हमारा टॉपिक जैसा कि आप देख रहे हो, शिक्षा मनोविज्ञान और शिक्षा शास्त्र के अंदर मूल्यांकन चल रहा था और मूल्यांकन के अंतर्गत आपने अब तक सात वीडियो इसके सात भाग देख लिए थे और इन सात भागों में अपन ने मूल्यांकन है उससे संबंधित विभिन्न प्रकार की जानकारियाँ पढ़ी थी। अब इसी टॉपिक को हम आगे बढ़ा रहे हैं और इसमें अपन पढ़ रहे थे मूल्यांकन की प्रविधियाँ और मूल्यांकन की प्रविधियों में से कुछ तो अपन ने पढ़ ली थी। एक बार मैं आपको वापस याद दिला देता हूँ सारी बातें। देखिए, अपन पढ़ रहे थे मूल्यांकन की प्रविधियाँ। मूल्यांकन की प्रविधियों को अपन ने दो भागों में डिवाइड किया था, एक तो परिमाणात्मक और एक गुणात्मक। परिमाणात्मक को अपन ने कहा था कि मात्रात्मक भी कहते हैं। इनको अपन ने तीन भागों में डिवाइड किया था, लिखित परीक्षण, मौखिक परीक्षण और प्रायोगिक परीक्षण, यानी कि रिटन टेस्ट है, वाइवा या वर्बल और प्रैक्टिकल। <clears throat> फिर इधर लिखित परीक्षाएँ जो हैं उनको भी अपन दो भागों में बांट सकते हैं, एक वस्तुनिष्ठ और एक विषयनिष्ठ, यानी ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव। इनके बारे में अपन ने जिक्र कर लिया था, दोनों में अंतर पढ़ना है वो अपन आगे जो उपलब्धि परीक्षण है उसमें पढ़ेंगे। बाकी अपन ने गुणात्मक प्रविधियां शुरू कर दी थी। गुणात्मक प्रविधियों में देखिए, जैसा कि बारह पॉइंट आपके सामने लिखे हुए हैं। पहला है इंटरव्यू साक्षात्कार, दूसरा है ऑब्जर्वेशन, तीसरा है क्वेश्चनरी, चौथा है निर्धारण मापनी, पांचवा है संचयी आलेख, छठा है समाजमिति, सातवां है अभिवृत्ति मापनी, आठवां है अभिरुचि मापनी, नौवां है रुचि सूची, दसवां है व्यक्ति इतिहास यानी केस स्टडी, ग्यारहवां बुद्धि परीक्षण, पोर्टफोलियो, जांच सूची। ये सारी जो प्रविधियां हैं ये गुणात्मक तरीके माने जाते हैं, यानी कि एवैल्यूएशन करने के लिए, गुणों की जांच करने के लिए हम ये सारी तकनीक काम में ले सकते हैं। पिछले वीडियो में आपने इंटरव्यू और अवलोकन दोनों के बारे में पढ़ लिया था और अब अपन आगे वाली जो तीसरी प्रविधि है, प्रश्नावली है, इसकी शुरुआत कर रहे हैं। तो इस प्रकार से देखिए, <clears throat> गुणात्मक प्रविधियों को अपन विस्तार से देख रहे हैं, इनके गुण दोष भी देख रहे हैं। मैंने आपको साक्षात्कार के गुण दोष बताए थे, अवलोकन के बारे में बता दिया था कि अवलोकन के आधार पर एकदम प्रत्यक्ष किसी भी व्यक्ति, समूह या व्यक्ति का अपन आमने सामने होकर अच्छी तरह से अवलोकन कर सकते हैं। और इसके बाद में तीसरी प्रविधि अपन शुरू कर रहे हैं, प्रश्नावली। तो आगे की जो भी प्रविधियां बची हुई हैं उनको एक एक करके देख रहे हैं। आगे देखिए, सबसे पहले तीसरी प्रविधि है प्रश्नावली, क्वेश्चनरी इसको अपन बोलते हैं। देखिए, प्रश्नावली भी विभिन्न प्रकार की सूचनाएं लेने का एक बहुत ही महत्वपूर्ण तरीका है। जैसे एक विद्वान है डेविस, वार और जॉनसन, डोविस, डेविस, बार और जॉनसन, ये तीनों विचारक प्रश्नावली के बारे में ये कहते हैं कि प्रश्नावली एक ऐसी मूल्यांकन प्रविधि है, ऐसी मूल्यांकन प्रविधि है जिसमें क्रमगत यानी एक निश्चित क्रम में प्रश्न होते हैं और ये प्रश्न जो न्यादर्श होता है, देखिए अनुसंधान में एक वर्ड इस्तेमाल होता है न्यादर्श। न्यादर्श का मतलब सैंपलिंग से है, यानी इसका मुख्य अभिप्राय ये है कि अपन जिन लोगों को से अपने को प्रश्नावली से सूचनाएं मांगनी होती हैं उनके सामने इसको प्रस्तुत करते हैं। तो डेविस, बार और जॉनसन ये कहते हैं कि मूल्यांकन एक ऐसी प्रविधि, सॉरी प्रश्नावली एक ऐसी प्रविधि है जिसमें क्रमगत प्रश्न होते हैं जो न्यायादर्श यानी जो भी जनसंख्या है या जो लोग हैं जनसंख्या के जनसंख्या के किसी भाग किसी भाग पर प्रयुक्त किया जाता है और इसके माध्यम से अपने को क्या है, विभिन्न प्रकार की सूचनाएं प्राप्त होती हैं, सूचनाएं प्राप्त होती है। एक बार दोबारा ध्यान दीजिए, प्रश्नावली क्या होती है अपन सब जानते हैं। प्रश्नों की एक सूची बनाई जाती है और पूरी प्रश्नावली बनाने के बाद में एक क्रमबद्ध ढंग से उसमें जो प्रश्न होते हैं, प्रश्न का संबंध उसी चीज़ से होता है जिसके बारे में अपने को सामने वाले से जानकारी लेनी होती है। प्रश्नों का एक निश्चित क्रम होता है। सैंपल के रूप में जिन लोगों को अपन ने सेलेक्ट किया है उन सब के सामने उसको प्रेजेंट करते हैं और इसके माध्यम से वो विभिन्न प्रकार के उत्तर देके हमें विभिन्न प्रकार की सूचनाएं देते हैं। इस प्रकार से प्रश्नावली से अपन प्रश्न पूछ कर ही विभिन्न प्रकार की जानकारियां इकट्ठा करते हैं। देखिए साक्षात्कार में भी ऐसा ही होता है। साक्षात्कार में भी प्रश्नों के माध्यम से ही विभिन्न प्रकार की जानकारियां ली जाती हैं, लेकिन प्रश्नावली और साक्षात्कार में जो मुख्य अंतर है वो ये है कि साक्षात्कार में प्रश्न पूछने वाला और उत्तर देने वाले दोनों आमने सामने होते हैं, लेकिन प्रश्नावली में ऐसा होना जरूरी नहीं है। प्रश्नावली में आप किसी भी कैंडिडेट जिससे आप सूचनाएं ले रहे हो उसको प्रश्नावली दे दीजिए, वो अपनी सुविधा के अनुसार, समय के अनुसार आराम से अकेला भर लेता है और ऐसा होने से उस पर दबाव नहीं बनता है, वो अपनी इच्छा से आराम से उत्तर दे सकता है। साक्षात्कार वगैरह के दोस्त में आपने पढ़ा था कि इंटरव्यू में क्या होता है कि जब अपने से कोई प्रश्न पूछता है, सूचनाएं लेता है, तो उस समय अपन थोड़ा सा असहज महसूस करते हैं, दबाव महसूस करते हैं। आपने कई बार बोर्ड की परीक्षा वगैरह होती है उसमें भी देखा होगा, एक बच्चा अगर मान लीजिए बोर्ड परीक्षा दे रहा है और वो प्रश्नों के उत्तर लिख रहा है, उत्तर लिखते समय पर अगर परीक्षक उसके पास में आकर खड़ा हो जाता है तो उससे प्रश्न लिखे नहीं जाते हैं। वो संकोच करता है कि मैं जो उत्तर लिख रहा हूँ गुरुजी पढ़ रहे हैं, हो सकता है कि ये गलत हो, तो उसको संकोच होता है। तो ठीक वैसी बात प्रश्नावली पर भी लागू होती है। यानी साक्षात्कार की तुलना में प्रश्नावली थोड़ी सी क्या है कि व्यक्तिगत रूप से व्यक्ति को एकदम संकोच से दूर कर देती है, वो अपनी सुविधा अनुसार अकेला बैठकर आराम से प्रश्नों के उत्तर दे सकता है। तो इस प्रकार से साक्षात्कार और प्रश्नावली दोनों में ही प्रश्नों का प्रयोग किया जाता है, लेकिन एक में आमने सामने होते हैं और दूसरे में आमने सामने होने वाला यानी अनिवार्यता नहीं होती है। हो भी सकते हैं, लेकिन सामान्यतः क्या है कि अपन प्रश्नावली दे देते हैं और उसके बाद में सूचनाएं लेते हैं। अब प्रश्नावली में एक अच्छी प्रश्नावली कैसी हो, तो देखिए एक अच्छी प्रश्नावली के लिए एक तो क्या है कि प्रश्नों का जो क्रम है ना वो तार्किक होना चाहिए। प्रश्न जितने भी अपन देते हैं वो उस विषय से संबंधित होने चाहिए जिसके संबंध में अपने को जानकारी देनी है। प्रश्न मुख्यतः छोटे होने चाहिए और प्रश्न थोड़े से क्या है कि सरल और स्पष्ट भाषा में होना चाहिए ताकि सामने वाला अच्छी तरह से उसको समझ ले। <clears throat> अगर इस प्रकार की बातों का अपन थोड़ा ध्यान रखें तो आपकी प्रश्नावली ज़्यादा इफेक्टिव हो सकती है। अब साहब प्रश्नावली विधि है, जो प्रविधि है, ये किस प्रकार से है तो आप सब जानते हो। आर एस वुडवर्थ का नाम आप सबने सुना है। आर एस वुडवर्थ को प्रश्नावली का जनक माना जाता है। जी, आर एस वुडवर्थ को प्रश्नावली का जनक मानते हैं अपन। आर एस वुडवर्थ है, उसने प्रश्नावली की शुरुआत करी और प्रश्नावली की शुरुआत करने के साथ में उन्होंने एक काम और किया। प्रश्नावली जो है इसको उसने मुख्य रूप से तीन भागों में डिवाइड किया और उसके बाद में एक मिश्रित रूप और होने के बाद में आजकल प्रश्नावली के चार रूप प्रचलन में है। ये चार रूप कौन-कौन से हैं अपन एक-एक करके देखते हैं। प्रश्नावली के चार प्रकार। जी, प्रश्नावली के चार प्रकार में पहला है संरचित प्रश्नावली। संरचित प्रश्नावली, इसको सॉरी संरचित प्रश्नावली को एक नाम से और जाना जाता है, बंद प्रश्नावली। बंद प्रश्नावली भी कहते हैं। दूसरी है असंरचित प्रश्नावली, इसे अपन खुली प्रश्नावली भी कहते हैं। और तीसरा प्रकार है वो है चित्रित प्रश्नावली। चित्रित प्रश्नावली ये चित्रयुक्त भी कहलाती है। और पांचवी चौथी है वो है मिश्रित।
मिश्रित प्रश्नावली। अब इनमें अंतर क्या होता है ये देखिए। तो प्रश्नावली के चार टाइप हैं, मुख्य रूप से तीन ही है, लेकिन जब तीनों प्रश्नों को एक जगह कर कर एक ही प्रश्नावली में समाहित कर दिया जाता है तो ये मिश्रित रूप ले लेती है। तो इस प्रकार से अपन यहाँ पर आर एस वुडवर्थ के द्वारा जो बताए गए प्रकार हैं इन चारों को उल्लेखित कर रहे हैं। पहला संरचित प्रश्नावली है। संरचित प्रश्नावली या बंद प्रश्नावली वो होती है जिसमें प्रश्न जो होते हैं उनके उत्तर सामने होते हैं, यानी प्रश्न भी होता है और प्रश्न के आगे उत्तर भी होता है। तो प्रश्न के आगे उत्तर होता है तो फिर क्या कर, किया जाता है, इसमें जिसको प्रश्नावली दी जाती है वो प्रश्नावली को भरने वाला व्यक्ति केवल क्या करता है, या तो यस या नो या राइट या रॉन्ग, इस प्रकार के विकल्प दिए होते हैं। उनमें से किसी विकल्प को या तो लिखता है या निशान लगाता है राइट का या क्रॉस करता है। इस प्रकार से बंद प्रश्नावली या संरचित प्रश्नावली की खास बात यह होती है कि इस प्रश्नावली में उत्तर लिखने की आज़ादी नहीं होती है, स्वतंत्रता नहीं होती है। इसमें उत्तर लिखा हुआ आता है, उत्तरदाता को केवल हाँ ना, ठीक है, इस प्रकार से, यानी कोई निशान लगाना या क्रॉस करना या राइट करना, इस प्रकार से अपना उत्तर है वो देना पड़ता है। दूसरी है असंरचित प्रश्नावली। असंरचित प्रश्नावली होती है, इसको खुली प्रश्नावली भी कहते हैं। इसमें प्रश्न जो होता है उसके नीचे थोड़ी जगह छोड़ी हुई आती है और उस जगह में उत्तरदाता को उत्तर लिखने, उत्तर को लिखने की आज़ादी होती है, यानी इसमें व्यक्ति अपने विचार हैं वो लिख सकता है, इसलिए इसको खुली कहते हैं। यानी बंद की तुलना में इसमें व्यक्ति को अपना दृष्टिकोण विस्तृत रूप से रखने की मौका या अवसर मिलता है। और तीसरी प्रश्नावली है वो चित्रित प्रश्नावली है। इसमें क्या होते हैं, विभिन्न प्रकार के चित्र दिए जाते हैं और उन चित्रों के आधार पर विभिन्न प्रकार के प्रश्न किए जाते हैं और उन चित्रों के आधार पर प्रश्न या छोटी कहानी या कुछ विशेष प्रकार के लेख वगैरह या कुछ टिप्पणियां लिखवाई जाती हैं। तो चित्रित है वो आजकल बहुत प्रचलन में है, विशेष रूप से क्योंकि थोड़ी सी मनोरंजनात्मक भी होती है और आकर्षक भी होती है इसकी तुलना में। तो चित्रित प्रश्नावली है वो भी इस्तेमाल की जाती है। और जब तीनों प्रकार के प्रश्नों को अपन एक ही प्रश्नावली के अंदर समाहित कर देते हैं तो उसको अपन मिश्रित प्रश्नावली कहते हैं। तो इस प्रकार से प्रश्नावली के चार प्रकार हैं। एक बार फिर सुन लीजिए, प्रश्नावली वह मूल्यांकन प्रविधि है जिसके माध्यम से कुछ चुने हुए लोग होते हैं, सैंपलिंग के आधार पर उनको अपन प्रश्नों की सूची या प्रश्नों की जो पूरी प्रश्नावली है उसको निर्मित करके उनको देते हैं, वो अपने विचार देते हैं, उसके ऊपर उत्तर लिखते हैं और उन डाटाज के आधार पर, आंकड़ों के आधार पर अपन विभिन्न प्रकार की सूचनाएं एकत्रित करते हैं, उसको शोध इत्यादि में प्रयुक्त करते हैं। ये चार प्रकार की होती है। आर एस वुडवर्थ को इसका जनक माना जाता है या प्रतिपादक माना जाता है। और <clears throat> सबसे बढ़िया बात यह है कि प्रश्नावली जो होती है ना, उसमें उत्तरदाता को कोई संकोच नहीं होता है, क्योंकि प्रश्न पूछने वाला एकदम साक्षात्कार की तरह सामने नहीं होता। अब दूसरी बात आती है कि साहब ये प्रश्नावली जो है इसके अंदर नुकसान क्या है, इसके दोष भी हैं। तो दोष तो अपन सब जानते हैं कि जिस चीज़ में गुण होते हैं उसमें कुछ न कुछ दोष भी होते हैं। अन्य की तुलना में अगर अपन बात करेंगे प्रश्नावली के दोष और देख लेते हैं, क्योंकि अपन सब जानते हैं कि गुणों के साथ साथ में दोष हैं, वो भी हर प्रविधि में थोड़े बहुत होते हैं। पहला दोष देखिए, नंबर एक, प्रश्नावली का पहला दोष है पक्षपात की संभावना। पक्षपात की संभावना होती है इसमें। इसमें कई बार क्या होता है कि उत्तरदाता जो होता है ना, वो उत्तर देते समय अपने दृष्टिकोण के हिसाब से, अपने एटीट्यूड के हिसाब से कई बार क्या है, पक्षपात कर लेता है। यानी अगर उसके विचार सामने वाले से मेल नहीं खाते हैं तो ऐसी स्थिति में सारे ही प्रश्नों के जवाब है वो नकारात्मक यानी नेगेटिव नेगेटिव देता है। या उसका परिचित है, थोड़ा बहुत उसके प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण है, तो ऐसी स्थिति में कई बार क्या होता है, उसका व्यक्तिगत पक्ष है वो उत्तरों को प्रभावित कर देता है, और ऐसा करने से क्या है कि वो जानकारियाँ होती हैं वो सही नहीं आती, जिससे फिर जो सूचनाएँ होती हैं उनकी विश्वसनीयता पर प्रश्न चिन्ह लग जाता है। तो एक तो पक्षपात यानी आदमी की जो व्यक्तिनिष्ठता है या उसके मूल्य हैं उनका इस पर असर पड़ सकता है, उसके दृष्टिकोण का असर पड़ सकता है। तो इसमें एक तो पक्षपात की संभावनाएँ मुख्य रूप से ज़्यादा रहती है। दूसरी बात नंबर दो कि प्रश्नावली जो है उसको प्रत्येक व्यक्ति है वो नहीं भर सकता। मुख्य रूप से शिक्षित व्यक्ति होते हैं वो ही इसको प्रयुक्त कर सकते हैं। शिक्षित व्यक्तियों के दृष्टिकोण से तो प्रश्नावली बहुत बढ़िया है, लेकिन जो अनपढ़ हैं, जिनको भाषा में उत्तर देना नहीं आता है, लिखना नहीं आता है, ऐसे लोगों पर यह प्रयुक्त नहीं हो सकती। क्योंकि अपन सब जानते हैं कि जो प्रश्न पूछे जाते हैं उनको पढ़ना, उनको समझना, या फिर उत्तर लिखने की स्थिति हो तो लिखना, या फिर चित्र को भी देखकर उस पर विचार लिखना, ये व्यक्ति वही व्यक्ति काम कर सकता है जिसको अक्षर ज्ञान हो, जिसको लिखना पढ़ना आता हो। इसलिए प्रश्नावली की एक कमी ये भी है, जैसे इंटरव्यू है, साक्षात्कार का एक दोष है कि साहब इसमें क्या है कि अगर सामने वाला अनपढ़ भी है तो कोई बात नहीं, अपन फेस टू फेस बैठकर बात कर सकते हैं। लेकिन प्रश्नावली में क्या होता है कि जो भाषा संबंधी ज्ञान होना और भाषा की समझ होना बहुत ज़रूरी है। इसलिए विशेष रूप से कम शिक्षित या भाषा के जो जानकार नहीं है, निरक्षर हैं, उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक नहीं है। इसके बाद में है तीसरी बात। तीसरा जो दोष है प्रश्नावली का वो है, ये है कि प्रश्नावली के द्वारा जो उत्तर होते हैं, उत्तर हैं उनका पूर्ण उत्तर प्राप्त न होना, प्राप्त नहीं होना। कई बार क्या होता है कि उत्तरदाता है वो प्रश्न का पूरा जवाब नहीं लिखता, अधूरा लिख देता है, आधा छोड़ देता है। इस प्रकार से कई बार आंशिक जानकारियां होती है जिसकी वजह से अपन क्या निष्कर्ष तक पहुंच ही नहीं पाते हैं। इसके अलावा एक दोष और भी है इसके अंदर, प्रश्नावली को वापस नहीं लौटाना। जी, तो समस्या कोई एक नहीं है, बहुत सारी है। कई बार आप किसी को प्रश्नावली दे देते हो और उत्तरदाता है वो उसको समय नहीं मिलता है, न तो उत्तर देता है, और जब आप उससे पूछते हो कि प्रश्नावली तो कैसा, आप प्रश्नावली तो मेरे पास है नहीं, खो गई। इस प्रकार के जवाब भी आपको मिलेंगे। यानी कि प्रश्नावली में प्रश्नों का उत्तर वापस लौटाना ये काम है, इसमें भी कोताही बरती जाती है, ये भी इसका एक दोष है। और इसका अंतिम दोष है वो मुख्य रूप से ये है कि साहब इसमें जो व्यक्तिगत जो व्यक्तिगत प्रत्यक्ष संपर्क होता है, प्रत्यक्ष संपर्क होता है, उसका क्या होता है, अभाव होता है। क्यों? क्योंकि इसमें दोनों पक्ष आमने सामने नहीं होते, इसलिए जो संवेगात्मक रसानुभूति होती है जैसे शिक्षण के दौरान होती है वो इसके अंदर नहीं होती। इसलिए ये कुछ कमियां हैं वो प्रश्नावली के अंदर हैं। इसलिए प्रश्नावली में पक्षपात वगैरह है, शिक्षित व्यक्तियों के द्वारा प्रयुक्त नहीं हो पाना है, या पूरे उत्तर नहीं देना उत्तरदाताओं के द्वारा, या प्रश्नावली को वापस नहीं लौटाना, या फिर प्रत्यक्ष संपर्क है उसका लाभ नहीं मिलना। इस प्रकार से प्रश्नावली के कुछ दोष भी। इस प्रकार से अपनी एक जो प्रविधि है प्रश्नावली वो कंप्लीट हुई। अब अगली विधि देखते हैं, आगे बढ़िए, आगे देखते हैं। अगली है निर्धारण मापनी, अंग्रेजी में कहते हैं रेटिंग स्केल। निर्धारण मापनी के लिए कई और शब्द भी इस्तेमाल किए जाते हैं, जैसे एक नाम आता है क्रम निर्धारण मापनी, क्रम निर्धारण मापनी, या इसको कई जगह ये भी कहते हैं गुण निर्धारण मापनी, गुण निर्धारण मापनी। तो गुण का भी और किसी का विशेष प्रकार से क्रम है, जैसे रेटिंग होती है, अपन सब जानते हैं रेटिंग शब्द है, क्रिकेट वगैरह की टीम वगैरह के बारे में, खिलाड़ियों की सेलिब्रिटीज वगैरह होती हैं, उन सब की अपन सब जानते हैं रेटिंग चलती है एक, और इस रेटिंग को बढ़ाने के लिए क्या है वो लोग प्रयासरत करते रहते हैं। तो देखो क्रम निर्धारण या गुण, किसी गुण या किसी क्रम का निर्धारण करने के लिए जो स्केल काम में लिया जाता है उसको अपन कहते हैं क्रम निर्धारण या गुण निर्धारण मापनी। तो ये क्या तरीका है, देखिए निर्धारण मापनी रेटिंग स्केल एक ऐसी प्रविधि है जिसमें किसी व्यक्ति विशेष के किसी गुण का स्तर, ध्यान से सुनिएगा, किसी गुण का स्तर मापा जाता है। जी, गुण के स्तर का मापन किया जाता है, यानी कि किसी व्यक्ति में कोई गुण है वो किस स्तर का है। तो इसमें क्या करते हैं कि विभिन्न प्रकार की प्रश्नावलियों वगैरह के माध्यम से एक निर्धारण मापनी तैयार की जाती है और उसमें किसी व्यक्ति विशेष के विभिन्न प्रकार के जो सामाजिक गुण होते हैं उनमें से कुछ गुण लिए जाते हैं और उन गुणों के संदर्भ में सामने वाले या उससे संबंधित यानी उसके समूह से संबंधित जो अन्य लोग होते हैं उन लोगों से उस गुण के संदर्भ में विभिन्न प्रकार के अंक मांगे जाते हैं। जैसे मैं आपको बताता हूँ, जैसे मान लीजिए एक विद्यार्थी है कक्षा में, उस विद्यार्थी के बारे में उसके अन्य साथियों से विभिन्न प्रकार की राय ली जाती है। जैसे एक गुण ले लिया, कोई भी गुण ले लीजिए, जैसे ईमानदारी है, ठीक है, मित्रता है, इस प्रकार का कोई गुण ले लिया, उस गुण को लेकर और उससे अंक मांगे जाते हैं। इसके अंदर जैसे एक, दो, तीन, चार या पाँच, ऐसे पाँच तक नंबर रख दिए कि आप अमुक व्यक्ति को इस गुण के लिए कितने में से, यानी पाँच में से कितने अंक देंगे, दो देंगे, तीन देंगे, चार देंगे। कई बार आप मोबाइल वगैरह पर भी आपसे रेटिंग मांगी जाती है, विभिन्न प्रकार के वीडियो हैं, इनमें भी आपसे रेटिंग मांगी जाती है कि साहब इसको पाँच में से कितने स्टार दोगे। तो इस प्रकार से आप जो उसके जो गुण है ना, उसके स्तर का निर्धारण करने के लिए जो ये अंक प्रदान करते हो, इससे उसका जो पैमाना तैयार होता है उस पैमाने का ही नाम क्या है, रेटिंग स्केल है। तो इस प्रकार से रेटिंग स्केल एक ऐसी मापनी है जिससे किसी व्यक्ति विशेष के गुणों का जो लेवल है उसका निर्धारण होता है कि उसमें वो गुण किस स्तर का है। तो इस प्रकार से निर्धारण मापनी भी क्या है, व्यक्ति के गुणों का निर्धारण करने के लिए, विद्यार्थियों के विभिन्न गुणों का निर्धारण करने के लिए एक महत्वपूर्ण विधि मानी जाती है। आगे देखिए, देखिए निर्धारण मापनी में अपन ने बात करी कि साहब गुण का जो स्तर है उसका मापन किया जाता है। गुण के स्तर के मापन का क्या मतलब है? गुण के स्तर का मापन। तो गुण के स्तर के मापन का सीधा सीधा मतलब ये है कि किसी व्यक्ति में कोई गुण किस प्रकार का है। जैसे अपन ने एक से लेकर और पांच तक अंक निर्धारित किए कि आपको एक में से एक से पांच तक कोई भी अंक देना है, तो उसमें जैसे ये कर लिया कि एक जैसे एक कर लिया बहुत अच्छा, उस गुण के बारे में पहला जो मत है वो बहुत अच्छे का हो गया, उसके बाद में अच्छा हो गया, फिर हो गया कमजोर, सॉरी फिर हो गया सामान्य, जैसे एक रख दिया सामान्य, सामान्य, फिर कमजोर और बहुत कमजोर। अब देखिए, यानी कि अपन ने इन बिंदुओं के आधार पर पांच प्रकार की कैटेगरी निर्धारित कर दी और सबके लिए अपन ने अंक निर्धारित कर दिए। कितने अंकों के आधार पर अपने को कौन सा, जैसे बहुत कमजोर है उसके लिए एक कर दिया, इसके लिए दो कर दिया, इसके लिए तीन कर दिया, इसके लिए चार कर दिया, इसके लिए पांच कर दिए। इस प्रकार से अपन क्या करते हैं कि गुण है उसके स्तर को तय करने के लिए उसका स्तर किस लेवल का है उसके आधार पर अंक मांगते हैं। सामने वाला जितने अंक देता है उसके आधार पर उसके गुण का अपन निर्धारण करते हैं।
अब साहब दूसरी बात यह है कि साहब निर्धारण मापनी में भी कोई दोष है क्या? तो दोष निश्चित रूप से इसमें मिलेगा, क्योंकि निर्धारण मापनी में भी अपन सब जानते हैं कि निर्धारण मापनी जो होती है इसके अंदर खास चीज़ क्या है कि इसमें भी व्यक्तिगत पक्ष का असर निश्चित रूप से पड़ेगा। व्यक्तिगत पक्ष का असर इसलिए पड़ेगा क्योंकि अपन सब जानते हैं कि जिस समय किसी व्यक्ति से, यानी एक तो परिस्थिति जो होती है वो परिस्थिति जिसमें इस मापनी का इस्तेमाल किया जाता है उस परिस्थिति का प्रभाव पड़ता है। कई बार परिस्थिति अनुकूल होती है, कई बार प्रतिकूल होती है। इसके अलावा देखो <clears throat> रेटिंग स्केल में कई बार क्या होता है कि अपन जैसे अच्छा है और बहुत अच्छा है, तो अच्छे और बहुत अच्छे में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो ज़्यादा अंतर नहीं कर पाते हैं। सामान्य, श्रेष्ठ, इस प्रकार से कई बार क्या मामला बड़ा नज़दीकी हो जाता है और नज़दीकी मामला होने पर अपन अंक प्रदान करते समय लापरवाही करते हैं और ये लापरवाही कई बार क्या है जो परिणामों की विश्वसनीयता होती है ना उसको प्रभावित कर देती है। इसलिए निर्धारण मापनी में ये जो गुणों का अंकन किया जाता है ना उसमें व्यक्ति के व्यक्तिगत पक्ष का प्रभाव ज़्यादा होने के कारण इसमें भी थोड़ी क्या है कि विश्वसनीयता की समस्या है वो रहती है। तो इस प्रकार से निर्धारण मापनी में भी कुछ अपन दोष है वो मान सकते हैं। इसके बाद में अपन अगली प्रविधि चल देखते हैं, संचयी आलेख, अंग्रेजी में कहते हैं क्यूमुलेटिव रिकॉर्ड। जी, मूल्यांकन की गुणात्मक प्रविधियों में एक प्रविधि है संचयी आलेख। संचयी आलेख क्या होता है तो इसके बारे में थोड़ा सा आप अच्छी तरह सुन लीजिए। देखिए, संचयी आलेख किसी भी स्टूडेंट के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए रिकॉर्ड किया जाता है। ये कहाँ रिकॉर्ड रहता है? ये उस विद्यालय में रहता है जिस विद्यालय के अंदर बच्चा अध्ययन करता है, यानी विद्यालय द्वारा तैयार प्रपत्र होता है। अब इस प्रपत्र में होता क्या है तो आपको बता दें कि इस प्रपत्र में विद्यार्थी जब विद्यालय में प्रवेश लेता है ना, प्रवेश से लेकर प्रवेश से लेकर विद्यालय पूर्ण करने, यानी विद्यालय की अंतिम कक्षा है उस तक की संपूर्ण संपूर्ण जानकारी कौन कौन सी, जैसे शैक्षणिक है, एकेडमिक जितनी भी उसकी परफॉर्मेंस है, और सह शैक्षणिक है, को एजुकेशनल है। तो इस प्रकार से संचयी आलेख विद्यालय द्वारा तैयार किया गया एक ऐसा रिकॉर्ड होता है जिसमें बच्चे की विद्यालय में एडमिशन लेने से लेकर विद्यालय छोड़ने तक की, अगर मान लीजिए पहली क्लास में लिया है तो आठवीं तक एक विद्यालय में पढ़ा है तो उसका एक संचयी आलेख तैयार होता है। जैसे स्कूल रजिस्टर होता है ना, उसी प्रकार का ये होता है जिसमें उसकी सभी प्रकार की उसकी रुचि अभिरुचि, उसके ज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक पक्ष है, शैक्षणिक, सह शैक्षणिक सभी पक्षों की जो जानकारियाँ हैं उनको संग्रहित किया जाता है। इस प्रकार की जानकारी से भी अपन विद्यालय से बच्चे के बारे में बहुत सारी जानकारियाँ प्राप्त कर सकते हैं। उसके गुणों के आकलन में संचयी आलेख यानी कम्युलेटिव रिकॉर्ड है वो भी एक महत्वपूर्ण साधन माना जाता है। अब इसकी जैसे मान लीजिए अपन इसकी कोई बुराई तो नहीं कर सकते, दोष नहीं कर सकते, क्योंकि ये तो क्या है कि एक रिकॉर्ड होता है और उस रिकॉर्ड के आधार पर रिकॉर्ड एकदम सही होता है, क्योंकि इसमें बच्चे की जो भी उपलब्धियाँ होती है उसने खेल में या साहित्य में या कोई अन्य किसी गतिविधि में या शैक्षणिक एकेडमिक क्षेत्र में जो भी महत्वपूर्ण उपलब्धियां अर्जित करी हैं वो सारी की सारी उपलब्धियां हैं वो संचयी आलेख के अंदर रिकॉर्ड की हुई होती है। तो इस प्रकार से संचयी आलेख भी बच्चे के गुणात्मक पक्ष की जानकारी करने के लिए एक महत्वपूर्ण मूल्यांकन प्रविधि मानी जाती है। अब अपन आगे बढ़ते हैं, अगली प्रविधि देखिए। तो अगली प्रविधि जो है वो है सोशियोमेट्री, समाजमिति। गुणात्मक प्रविधियों में समाजमिति भी एक महत्वपूर्ण विधि मानी जाती है। आप सब जानते हो अमेरिका के यानी यूएसए के एक मनोवैज्ञानिक हुए हैं J L Moreno. J L Moreno जो हैं उन्होंने इस विधि का प्रतिपादन किया है। ये विधि क्या है तो सुनिएगा। समाजमिति के बारे में अपन ये कह सकते हैं कि समाजमिति वह मूल्यांकन प्रविधि है, वह मूल्यांकन प्रविधि है जिसमें किसी व्यक्ति, किसी व्यक्ति के औपचारिक सामाजिक, औपचारिक सामाजिक परिस्थिति, परिस्थितियों के बीच अंतर्व्यक्तिक, अंतर्व्यक्तिक संबंधों का परीक्षण, परीक्षण, लेखन या मापन करने का कार्य किया जाता है। दोबारा सुन लीजिए, यानी कि समाजमिति एक ऐसी मूल्यांकन प्रविधि है जिसमें किसी व्यक्ति जो औपचारिक सामाजिक परिस्थितियों में रहता है तो उस सामाजिक परिस्थिति में उस समूह के अंदर जो व्यक्ति रह रहा है उसका अन्य व्यक्तियों के साथ में सामाजिक संबंध कैसे है, उन सब सभी सामाजिक संबंधों का एक समूह के बीच में व्यक्ति का अन्य लोगों के साथ में जो अंतर्व्यक्तिक संबंध है उन सब का परीक्षण करने के लिए, उनका अवलोकन करने के लिए, उनका रिकॉर्ड करने के लिए, उनका मेजरमेंट करने के लिए अपन जो प्रविधि काम में लेते हैं उसका नाम है समाजमिति। कार्लिंगर भी ये कहता है, कार्लिंगर कहता है कि समाजमिति वह मूल्यांकन प्रविधि है जिसके माध्यम से अपन किसी व्यक्ति के समूह व्यवहार के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। जैसे मान लीजिए एक बैंक है, उस बैंक के अंदर जितने भी लोग काम करते हैं उनमें जैसे मान लीजिए बैंक का एक पीओ है, बैंक का एक मैनेजर है, इसके अलावा बैंक के अंदर अन्य एलडीसी की पोस्ट भी होती है, यूडीसी की भी होती है, बहुत सारे लोग होते हैं। तो जैसे अपन ने एक बैंक पीओ के बारे में एक गुण ले लिया मित्रता का, कि साहब इसका एक मित्रता का गुण है, या दूसरों के साथ में इसकी ईमानदारी है, या किसी प्रकार के सामाजिक गुणों को ले सकते हैं अपन। अब उसके सामाजिक संबंध हैं वो मैनेजर से कैसे हैं, एलडीसी से कैसे हैं, चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी है उसके साथ में कैसे हैं, इस प्रकार से समाज के अन्य जो लोग हैं, उस समूह के अंदर जो अन्य लोग हैं उनके बीच में उसका व्यवहार किस कैसा है, इसकी जांच करने के लिए समाजमिति विधि काम में ली जाती है। इसमें क्या है, विभिन्न प्रकार के प्रश्न वगैरह पूछे जाते हैं। इस व्यक्ति के संदर्भ में अपन क्या करते हैं, अन्य जो लोग होते हैं उनसे तरह तरह की राय लेते हैं। जैसे चपरासी से पूछा कि बैंक पीओ ने कभी आपको दावत पर बुलाया क्या, ठीक है, तो वो आपकी जानकारी, क्या कभी इन्होंने आपको सहयोग किया क्या, कभी फटकारा क्या, कैसे संबंध आपके, आपके घर आए हैं कभी, इस प्रकार की जो बातें हैं अपन विभिन्न प्रकार की जानकारियाँ लेते हैं और इन जानकारियों के माध्यम से उस व्यक्ति के सामाजिक संबंध हैं उनकी अपन क्या है जानकारी या उनका रिकॉर्ड है वो प्राप्त करते हैं। तो समाजमिति विधि है उस, अब समाजमिति विधि की देखो खास गुण ये है कि इससे क्या होता है, किसी भी व्यक्ति की सामाजिक स्थिति के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है। इसका एक तो सबसे बड़ी बात, बात तो ये है कि समाजमिति विधि के अंदर सामाजिक नेतृत्व की जानकारी मिलती है कि साहब एक समूह के अंदर सामाजिक नेतृत्व कौन कर रहा है। तो देखो गुणों की अगर बात करें तो सामाजिक नेतृत्व जो है, सामाजिक नेतृत्व, इसके बारे में अपने को तो जानकारी मिल जाएगी। एक तो गुण ये है, क्योंकि अपन एक समूह में जब बहुत सारे लोगों का अध्ययन करते हैं तो उस समूह के अंदर सबसे प्रभावी व्यक्ति कौन है उसके बारे में अपने को अपने आप ही जानकारी मिल जाती है। दूसरी बात है, ये जो अल्पसंख्यक समूह है, वैसे कई जगह क्या है कि अल्पसंख्यक समूह होते हैं किसी सामाजिक परिस्थिति के अंदर या किसी संस्था के अंदर काम करने वाले व्यक्तियों में, अल्पसंख्यक जो हैं उनका जो बहुसंख्यक है, अल्पसंख्यकों का बहुसंख्यकों के प्रति और बहुसंख्यक हैं उनका अल्पसंख्यकों के प्रति दृष्टिकोण कैसा है, इस दृष्टिकोण की जानकारी भी अपने को समाजमिति से मिल जाती है। क्योंकि अब आप एक समूह के अंदर विभिन्न प्रकार के लोगों से राय ले रहे हो, किसी व्यक्ति के सामाजिक संबंधों के बारे में जानने की कोशिश कर रहे हो, तो इसमें जो माइनॉरिटीज हैं उसके ऊपर जो बहुसंख्यक हैं उनका दृष्टिकोण कैसा है। तो कई बार जैसे मान लीजिए ऐसे एक, एक ऑफिस के अंदर शेखावाटी का क्षेत्र है अपने यहाँ, जैसे अपने यहाँ पर शेखावाटी में जाट ही जाट है मान लीजिए, तो कई बार क्या होता है कि एक कर्मचारी जो जाट जाति से संबंधित है या अन्य जाति से है, वो ये कहता है कि साहब क्या करें, हम तो इस परिस्थिति में रहते हैं कि यहाँ जाट ही जाट भरे अपने। तो इस प्रकार की जो चीज़ होती है ना, तो इससे पता चलता है कि अल्पसंख्यक और बहुसंख्यक के बीच में रिलेशनशिप किस प्रकार की है, एक दूसरे के प्रति दृष्टिकोण कैसा रखते हैं, इसकी जानकारी भी अपने को समाजमिति से मिल जाती है। इसके साथ साथ सामाजिक प्रतिष्ठा और प्रभाव, किसी भी व्यक्ति के सामाजिक प्रतिष्ठा की और उसके प्रभाव की, सामाजिक प्रतिष्ठा है, उसका प्रभाव है, उसका सोशल स्टेटस कैसा है, इसके बारे में भी समाजमिति से अपने को जानकारी मिल जाती है। इसके अलावा अपन समाजमिति में सबसे बड़ी चीज़ ये है कि विभिन्न प्रकार के जो लोग हैं उनके सामाजिक गुणों, संबंधों और संपर्कों, सामाजिक संपर्कों के बारे में विस्तार से जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। तो इस प्रकार से समाजमिति विधि है वो विभिन्न प्रकार की सामाजिक सूचनाएं वगैरह ग्रहण करने में बहुत महत्वपूर्ण है। लेकिन अन्य विधियों की बातें इसमें भी, जैसे अपन किसी के प्रति जब दृष्टिकोण रखते हैं, वो दृष्टिकोण अगर पूर्वाग्रह से ग्रसित होता है तो इसमें भी विश्वसनीयता की समस्या पैदा हो सकती है। लेकिन फिर भी सामाजिक अध्ययन करने के लिए, सामाजिक गुणों की जाँच करने के लिए किसी व्यक्ति का, अब देखिए थोड़ा सा आपको ऐसा लगता होगा कि साहब जो अपन ने पहले निर्धारण मापनी पड़ी, जैसे गुण निर्धारण मापने में भी आप गुण की बात कर रहे थे, यहाँ पर भी गुण की बात कर रहे हैं, लेकिन देखो गुण निर्धारण मापने की रेटिंग स्केल की खास बात क्या होती है, उसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है, रेटिंग स्केल का मुख्य उद्देश्य किसी व्यक्ति के किसी विशेष गुण के ऊपर अन्य लोगों की राय लेना है कि उसमें वो गुण किस स्तर का है। समाजमिति इस बात की जांच नहीं करती है कि किस व्यक्ति में किस स्तर का गुण है, ये ये जांच करती है कि एक समूह परिस्थिति के अंदर काम करने वाला व्यक्ति है, उसके अन्य लोगों के साथ में संबंध किस प्रकार के हैं। ये सामाजिक अंतर्व्यक्तिक संबंधों की जानकारी देती है जिसमें सारे गुण शामिल हैं। जबकि रेटिंग स्केल है वो थोड़ी सी अलग चीज है, उसके अंदर क्या है, रेटिंग तय की जाती है, वो क्या है कि किसी गुण विशेष को लेकर की जाती है और ये अलग चीज़ है। इस प्रकार से दोनों जो हैं वो अलग-अलग बातें हैं। समाजमिति के बाद में अपन आगे बढ़ते हैं और अगली प्रविधि देखिए। अगली प्रविधि है वो है अभिवृत्ति मापनी जी, एटीट्यूड स्केल। अब आपको बता दूं कि देखो तीन चार वर्ड हैं यहां पर आएंगे, अभिवृत्ति, अभिवृत्ति, एक है अभिरुचि, क्योंकि ये तीनों ही आएंगे इसमें, और एक है रुचि। तो तीनों में अंतर समझ लें आप। ये बातें मैं तीनों आपको बताऊंगा आगे विस्तार से, लेकिन एक बार अंतर समझ लें। देखिए, इसके लिए तो आता है एटीट्यूड, एटीट्यूड ए टी, और इसका है एप्टीट्यूड, एप्टीट्यूड, और इसका है इंटरेस्ट। अंग्रेजी में यहां से ये शब्द है, अभिवृत्ति, अभिरुचि और रुचि। अब इनके अन्य नाम भी हैं हिंदी में, तो वो भी ध्यान रखें। अभिवृत्ति को कहते हैं मनोवृत्ति, इसी का एक नाम है दृष्टिकोण, दृष्टिकोण। अभिरुचि का अन्य नाम है अभियोग्यता, और इसी का एक अन्य नाम है अभिक्षमता, अभिक्षमता। और रुचि के लिए एक ही नाम है इंटरेस्ट। अब सुन लीजिए, कई बार अपन इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, अंतर नहीं समझ। थोड़ा मैं आपको बेसिकली अंतर बता रहा हूं। अभिवृत्ति है, इसको अंग्रेजी में एटीट्यूड कहते हैं। मनोवृत्ति, दृष्टिकोण, किसी के प्रति या तो होता है नकारात्मक या होता है सकारात्मक। ये एक नजरिया है दूसरों के प्रति, लेकिन ये ध्यान रखना, ये पूर्णतः अर्जित होता है जी। अभिवृत्ति पूर्णतः अर्जित होती है, अभिरुचि या अभियोग्यता या अभिक्षमता ये पूर्णतः जन्मजात होती है, ध्यान रखना, जन्मजात। और रुचि, रुचि को अगर देखें तो इसमें दोनों गुण हैं, ये जन्मजात भी होती है और साथ में अर्जित भी होती है, दोनों प्रकार की होती है जी। कैसे? आप, आप सब जानते हो किसी के प्रति आपका दृष्टिकोण है नेगेटिव है पॉजिटिव, वो जन्म से नहीं हो सकता। क्यों? अगर, क्योंकि अभिवृत्ति किससे? अनुभव से मिलती है। जब आदमी को एक्सपीरियंस मिलता है, अगर कोई उसके साथ में बुरा करता है तो उसके प्रति बुरा दृष्टिकोण, अच्छा करता है उसके साथ में तो अच्छा दृष्टिकोण मिलता है। जैसे मान लीजिए एक दुकानदार की तरफ आपका एक दोस्त ये कहता है कि सामने वाला ये जो दुकानदार है ना, ये बहुत ही बढ़िया आदमी है, अच्छी क्वालिटी की चीजें रखता है। लेकिन आपका अन्य दोस्त है वो आपको क्या कहता है, ये, ये तो एक नंबर का बेईमान है, चोर है। क्यों? क्योंकि उसका अनुभव है, उसे निश्चित रूप से अनुभव हुआ उससे इस प्रकार का। तो ये अभिवृत्ति की एक खास बात है, ये अर्जित होती है, लेकिन एक बार बन जाती है ना किसी के प्रति, चाहे नेगेटिव बन जाओ चाहे पॉजिटिव बन जाओ, इसको आसानी से दूर नहीं किया जा सकता। दूर तो किया जा सकता है लेकिन आसानी से दूर नहीं। जैसे आदत को आसानी से नहीं छोड़ सकते ना, उसी प्रकार से अभिवृत्ति भी आसानी, आदत भी पूर्णतः अर्जित होती है आदत भी सीखा हुआ व्यवहार है। तो अभिवृत्ति ध्यान रखना अर्जित होती है, ये किसी के प्रति नजरिया है, नकारात्मक भी हो सकता है, सकारात्मक भी हो सकता है। किसी को सही समझना गलत समझना, ये बातें इसमें आती हैं। अब देखिए अभिरुचि, अभिरुचि, अभिक्षमता और अभियोग्यता, मुख्य रूप से इन दोनों में अंतर को लेकर दिक्कत आती है कि साहब अभिरुचि में रुचि में क्या फर्क है। तो देखो रुचि का संबंध तो होता है वर्तमान से। रुचि का मतलब होता है कोई कार्य जो आपको अन्य चीजों से अलग लगता है, अलग है, वो आपके लिए रुचिकर है, जैसे इंटरेस्टिंग है। तो देखिए रुचि है ना, वो जन्म से भी हो सकती है। कुछ रुचियां होती हैं जो बच्चों में जन्मजात शुरू से देखने को मिलती हैं, लेकिन जैसे जैसे अपन बाल्यावस्था, शैशवावस्था से बाल्यावस्था में आते हैं, रुचियां बदल जाती हैं, और बाल्यावस्था से किशोरावस्था में आते हैं तो रुचियां अलग ही प्रकार की हो जाती हैं। तो इस प्रकार से रुचियां बदलने का मतलब क्या है, आप धीरे धीरे रुचियों को अर्जित भी करते हो। तो ये जन्मजात भी है और अर्जित भी है, लेकिन इन दोनों में क्या फर्क है। अब अभिरुचि क्या होती है साहब, इसका परीक्षण कैसे होता है? तो आप सब जानते हो आजकल अभिरुचि परीक्षण खूब प्रचलन में है। कैसे है मैं आपको बताता हूं। जैसे आपके बीएड और बीएसटीसी की प्री एग्जाम होती है, तो उस प्री एग्जाम के अंदर आप देखते हो शिक्षक अभिरुचि के प्रश्न आते हैं। बैंक की परीक्षा में लिपिक की एग्जाम होती है, उसमें लिपिक की अभियोग्यता के प्रश्न आते हैं। तो ये अभियोग्यता क्या है? ये जन्मजात योग्यता को जांचने का एक तरीका है कि अमुक क्षेत्र में जाने वाले व्यक्ति में जन्मजात उस क्षेत्र में जाने का गुण है या नहीं। इसकी जांच करने के लिए आजकल विभिन्न प्रकार के शिक्षक विभिन्न प्रकार के प्रशिक्षण पाठ्यक्रम वगैरह हैं, इन सब में अभिरुचि संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। अभिरुचि व्यक्ति की वो जन्मजात योग्यता है जिसको आगे अवसर दे या प्रशिक्षण दे तो आदमी उस क्षेत्र में बहुत बड़ा काम कर सकता है। लेकिन एक खास बात है, रुचि का संबंध तो वर्तमान से होता है और अभिरुचि है वो भविष्य की ओर उन्मुख होती है। आप ये कह सकते हो कि अभिरुचि रुचि की सुप्त अवस्था, ये सोई हुई रहती है। इसको अगर जागृत करना है तो इसका टेस्ट करना पड़ेगा और टेस्ट करके इसमें प्रशिक्षण और अवसर देना पड़ेगा, और अवसर अगर दे दिया जाए तो आदमी उस क्षेत्र में बहुत बढ़िया काम कर सकता है। इसलिए आजकल विभिन्न प्रकार के, चाहे वो क्लेट की एग्जाम हो, मैनेजमेंट की हो, टीचिंग से संबंधित हो, उन सब में अभिरुचि संबंधी प्रश्न पूछे जाते हैं ताकि जन्मजात गुण रखने वाले व्यक्ति ही इसके अंदर प्रवेश कर सके। और रुचि आप सब जानते ही हो। तो इस प्रकार से देखो इन तीनों में अंतर है वो अर्जन और जन्मजात के हिसाब से भी है। और तीन तो अपन ने सबसे पहले बात करी है अभिवृत्ति मापने की। तो अभिवृत्ति मापने का सीधा सीधा मतलब यहां पर यह है कि किसी व्यक्ति का दृष्टिकोण मापना। अब दृष्टिकोण अभिवृत्ति मापने में आपने लिकर्ट का नाम सुना होगा, लिकर्ट की अभिवृत्ति मापनी। लिकर्ट अपनी अभिवृत्ति मापनी के अंदर है ना अलग अलग प्रकार के ऐसे मत रखता है। जैसे क्रम निर्धारण मापनी होती है ना, उसी तरह इसमें भी इस ऐसे अलग अलग पांच बिंदु होते हैं। जैसे एक बिंदु है पूर्णतः सहमत, फिर है सहमत, फिर है आंशिक सहमत, अगला मत है असहमत और अगला मत है पूर्णतः असहमत। तो देखो लिकर्ट की अभिवृत्ति मापनी इस प्रकार की है। तो इस प्रकार से विभिन्न प्रकार की अभिवृत्ति मापनियां होती हैं जिनके माध्यम से किसी भी विषय पर या किसी व्यक्ति के बारे में दूसरे लोगों का दृष्टिकोण या नजरिया कैसा है, यानी उसको सही मानते हैं, गलत मानते हैं, कुछ कह नहीं सकते, इस प्रकार के मापनियां होती हैं। इन मापनियों के द्वारा लोगों का दृष्टिकोण है उसका अध्ययन करने के लिए मूल्यांकन की एक प्रविधि के रूप में अभिवृत्ति मापनी का भी इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद में अपन आगे बढ़ते हैं और अगली प्रविधि देखिए। अगली है अभिरुचि मापनी। तो अभिरुचि मापनी में अपन केटल वगैरह है या इसके अलावा अन्य और बहुत सारे विद्वान हैं, ये अभिरुचि का मापन करने के लिए। तो मैंने आपको बता दिया कि अभिरुचि मापन है ना, वो क्यों किया जाता है। किसी भी व्यक्ति की जन्मजात, ध्यान रखिएगा, जन्मजात योग्यता या क्षमता की जांच करने हेतु, जांच करने हेतु जो मापनी काम में ली जाती है उसको बोलते हैं अभिरुचि मापनी। अब अभिरुचि परीक्षण जैसे मापनी के रूप में नहीं होगा, इनके परीक्षण होते हैं तरह तरह के। जैसे मैंने आपको बताया बीएसटीसी, बीएड, ये एग्जाम होती है। इसमें जो प्री एग्जाम होती है उसमें 50% आप सब जानते हो शिक्षक शिक्षण अभिरुचि के आते हैं, ये अभिरुचि के प्रश्न, ठीक है। अब जैसे बीएड बीएसटी के प्री टेस्ट में 50% आपसे 200 प्रश्नों में से 50% है वो टीचिंग एप्टीट्यूड के हैं। अब टीचिंग एप्टीट्यूड के आपने 50 प्रश्न किए हैं और आपका इस टेस्ट में चयन हो गया, तो इससे ये बात साबित हो गई कि आप जन्मजात शिक्षक हो। जी, चाहे गवर्नमेंट आपको बनाए या नहीं बनाए, आप में शिक्षक बनने का जन्मजात गुण है, क्योंकि आपकी जन्मजात योग्यता अभिरुचि से मापी गई है, जिसमें यह देखा गया है कि मूल रूप से इस व्यक्ति के अंदर शिक्षक बनने के जन्मजात गुण है। इसके बाद में क्या होता है, मैंने आपको बताया था कि अभिरुचि क्या होती है, रुचि की सुप्त अवस्था होती है, सुप्त अवस्था है, और रुचि की सुप्त अवस्था है तो शर्त क्या है, मैंने आपको बताया था कि या तो दो अवसर ठीक है, या तो बच्चे को उस जिस आदमी में यह चीज़ है ना उसको अवसर देना पड़ेगा या प्रशिक्षण देना पड़ेगा। अगर अवसर या प्रशिक्षण दे दिया जाए तो उसके बाद में इस क्षेत्र में आदमी बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस करता है। जैसे बीएड का अभ्यर्थी है, उसका इसमें सिलेक्शन हो गया, उसके बाद में डेमोन्स्ट्रेशन क्लास देता है, उसकी ट्रेनिंग ब्लॉक टीचिंग करवाई जाती है, उसको माइक्रो टीचिंग करवाई जाती है, इसके माध्यम से उसका अभ्यास करवाया जाता है और उसके अंदर ये चीज़ है वो निखर कर आ जाती है और एक दिन वो बहुत बढ़िया अध्यापक बन जाता है। आपने एक फिल्म देखी होगी three idiot. Three idiot film है वो पूरी तरह से अभिरुचि पर ही आधारित है, यानी कि थ्री इडियट फिल्म है ना उसका पूरा का पूरा जो कंसेप्ट है ना वो अभिरुचि पर ही आधारित है। क्योंकि तीनों जो उसमें तीन चार जो मित्र होते हैं ना वो बनना तो कुछ और चाहते हैं, लेकिन माता पिता उनको बनाना कुछ और चाहते हैं। और रणछोड़ दास रेंचो की तरह फिर क्या है वो शरारतें करते हैं और उस क्षेत्र में क्या है कि बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं दे पाते हैं, लेकिन अन्य क्षेत्र में बढ़िया देंगे। इसीलिए किसी क्षेत्र में प्रॉपर लोगों का यानी उस गुण से युक्त लोगों का चयन करने के लिए आजकल अभिरुचि परीक्षणों का प्रचलन बहुत ज़्यादा हो गया है। मैनेजमेंट से संबंधित हैं या विधिक परीक्षाएं होती हैं या आपके जो लॉ वगैरह के कोर्स वगैरह होते हैं, इन सब में आजकल क्या है एप्टीट्यूड टेस्ट होने लग गए हैं। चलिए इसके बाद में आगे बढ़ते हैं और मूल्यांकन करने की अन्य प्रविधियों में अगली विधि अपन देखते हैं रुचि सूची। तो देखिए विभिन्न प्रकार के लोगों की रुचियों की जानकारी करने के लिए विभिन्न प्रकार की रुचि सूची होती है, उनको भी यानी रुचि भी आप सब जानते हो व्यक्तित्व के गुणों का ये एक भाग है। तो किसी व्यक्ति के अंदर रुचि संबंधी गुण किस प्रकार के हैं इसकी जांच करने के लिए दुनिया में सबसे पहली रुचि सूची कार्नेजी, अमेरिका की कार्नेजी संस्था है, उसके द्वारा तैयार की गई थी। और उसके बाद में आजकल दुनिया में बहुत प्रकार की रुचि सूचियां चलती हैं। तो रुचियों का परीक्षण करने के लिए जिन सूचियों का इस्तेमाल किया जाता है उनको अपन रुचि सूची कहते हैं। तो रुचि भी एक क्या है, गुणों का पार्ट है, इसलिए गुणात्मक प्रविधियों के अंतर्गत है। इसमें कोई ज़्यादा चीज़ नहीं है विस्तार से, क्योंकि रुचि अलग टॉपिक चलता है। जैसे सेकंड ग्रेड में रुचि अभिरुचि टॉपिक है, उनमें अपन इसको डिटेल से पढ़ते हैं। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं। केस स्टडी, केस स्टडी आप सब जानते हो, इसके सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है वो ये है कि केस स्टडी एक ऐसी मूल्यांकन प्रविधि है जिसमें किसी विद्यार्थी या मुख्य रूप से ये समस्यात्मक बालक, ध्यान रखिएगा, समस्यात्मक बालकों का अध्ययन करने के लिए सबसे बढ़िया विधि जो है ना वो केस स्टडी होती है। इसके लिए हिंदी में एक शब्द आता है व्यक्ति इतिहास, व्यक्ति इतिहास विधि, या अध्ययन भी कह सकते हो, व्यक्ति इतिहास अध्ययन, अंग्रेजी में कहते हैं केस स्टडी। इसमें क्या होता है देखिए, इसमें क्या है, किसी बच्चे के बारे में अपने को कोई अध्ययन करना है तो उस अध्ययन करने के लिए अपने क्या-क्या तरीके काम में ले सकते हैं। किसी बच्चे, मान लीजिए एक बच्चा है, वो विद्यालय से पलायन कर जाता है, तो ये उसकी एक समस्या होगी, ये समस्यात्मक बालक होगा, प्राय पलायन कर जाता है या विद्यालय में आता नहीं है। तो इसके लिए आप इसकी केस स्टडी कैसे करें, तो केस स्टडी करने का तरीका क्या होता है, सबसे पहले आप उस बालक से संबंधित, जैसे उस बालक के द्वारा कोई डायरी, कोई डायरी लिखी जाती है, मान लीजिए अगर नियमित डायरी लिखी जाती है तो उसको देखिए। मान लीजिए उसके द्वारा कोई लेख या पत्र लिखा जाता है, उसने कोई पत्र वगैरह या लेख वगैरह लिखा है, उसको पढ़िए। उसके माता पिता, भाई बहन, भाई बहन है, उसको पढ़ाने वाले विभिन्न अध्यापक, उसके साथी सहपाठी, सहपाठी, उसके पड़ोसी, इन सबसे विभिन्न प्रकार की जानकारियां ली जाती हैं। अपन सब जानते हैं किसी बालक की कोई समस्या क्या है तो उस समस्या के बारे में पता करने के लिए अपन केस स्टडी के अंदर ये सारे तरीके काम में ले सकते हैं। परिवारजनों से भी अपन जानकारी ले सकते हैं, भाई बहन भी जानकारी दे सकते हैं, ठीक है। इसके साथ साथ में साथी होते हैं, उसके जो खेल खेल के मैदान के साथी हैं, उसके कक्षा के सहपाठी हैं, वो विभिन्न प्रकार की सूचनाएं देंगे जिसके आधार पर अपन इस निष्कर्ष पर निकल सकते यानी जा सकते हैं कि बच्चे के अंदर क्या समस्या मुख्य रूप से है और उसके मुख्य पीछे कारण क्या है। विभिन्न प्रकार के कारण निकल कर आते हैं। तो केस स्टडी किसी भी व्यक्ति के गुणात्मक पक्ष का अध्ययन करने के लिए एक महत्वपूर्ण विधि मानी जाती है। और इस विधि के अंदर अपन क्या करते हैं कि इन विभिन्न प्रकार के तथ्यों से, व्यक्तियों से अपन क्या करते हैं, सूचनाएं इकट्ठी करते हैं और उनके आधार पर विश्लेषण करते हैं। लेकिन इसका एक दोष ये भी है कि साहब ये व्यक्तिनिष्ठ विधि मानी जाती है, ये सब्जेक्टिव नहीं, ऑब्जेक्टिव नहीं है, सब्जेक्टिव है। क्योंकि अपन सब जानते हैं जैसे माता पिता है, उसकी अपन बच्चे से कई बार क्या है, बच्चे के बारे में जानकारी मानते हैं तो माता पिता कई बार अपने को प्रॉपर जानकारी नहीं देते। वो इसलिए नहीं देते हैं क्योंकि पक्षपात कर जाते हैं, कई बार बच्चे की कमी को छुपाने के लिए कई बातें छुपा लेते हैं वो। जैसे माता पिता कुछ छुपा लेते हैं तो पड़ोसियों की भी समस्या है। पड़ोसी कई बार क्या है कि बढ़ चढ़कर बता देते हैं। कई बार तो होती तो कमी एक है, लेकिन अपन सब जानते हैं कि भारत के अंदर पड़ोसी से बढ़िया कोई समीक्षक नहीं हो सकता। पड़ोसी के पड़ोसी से अगर आप किसी के बच्चे के बारे में पूछे तो वो बहुत सारी बातें आपको बता देगा। तो ये सारी जानकारियाँ हैं ना, वो अगर अपन सही ढंग से प्राप्त करें, इनमें पक्षपात नहीं होना, तो समस्यात्मक बालकों के अध्ययन करने के लिए केस स्टडी एक बहुत ही महत्वपूर्ण विधि मानी जाती है। बस इसमें थोड़ी सी विश्वसनीयता और व्यक्ति निष्ठ पक्ष है उसका थोड़ा सा प्रभाव रहता है, बाकी ये भी एक अच्छी विधि मानी जाती है। अगली प्रविधि देखते हैं। अगली प्रविधि है बुद्धि परीक्षण। तो बुद्धि परीक्षण तो आपने सबने इंटेलिजेंसी टॉपिक जो पढ़ा उसके अंदर पढ़े ही होंगे, नहीं पढ़े तो आप बुद्धि के अंदर पढ़ोगे। विभिन्न प्रकार के बुद्धि परीक्षण जिसमें शाब्दिक हैं, अशाब्दिक हैं, इसके अलावा सामूहिक हैं, एकल हैं। तो बुद्धि परीक्षण हैं जितने भी हैं सारे के सारे, उनसे भी अपने को किसी बच्चे के, जैसे टर्मन ने बुद्धि परीक्षणों के आधार पर बच्चों को आगे चलकर नौ श्रेणियों में डिवाइड किया, यानी डल से लेकर महामूर्ख से लेकर और जीनियस तक नौ वर्गों में विभाजित किया। तो बुद्धि परीक्षण भी क्या है, एक व्यक्तिगत गुणों की जानकारी प्राप्त करने का एक तरीका है। इनके बारे में से आप डिटेल से हैं बुद्धि के अंदर पढ़ेंगे। इसके बाद में अगली चीज़ देखिए, समविभाग पेटिका। समविभाग या पेटिका अंग्रेजी में कहते हैं पोर्टफोलियो।
पोर्टफोलियो क्या तो ये और सुन लीजिए। देखो पोर्टफोलियो है, इसका संबंध भी विद्यालय से ही है। हाँ जी, आपने संचयी आलेख पढ़ा था, कम्युलेटिव रिकॉर्ड में आपने ये पढ़ा था कि उसमें बच्चा स्कूल में एडमिशन लेता है और स्कूल छोड़ता है तब तक की सारी जानकारी एक जगह होती है। लेकिन पोर्टफोलियो में बच्चे की जानकारी होती है स्कूल के द्वारा, लेकिन आपको पूरे सेशन की नहीं, एक निश्चित अवधि की विद्यालय द्वारा तैयार वह प्रपत्र, वह प्रपत्र जिसमें किसी बालक की निश्चित अवधि की, निश्चित अवधि की शैक्षणिक और शैक्षणिक उपलब्धियों, उपलब्धियों की जानकारी मिलती है। आपने सुना होगा अभी अपने राजस्थान सरकार के अंदर कक्षा एक से पाँच तक सीसी प्रणाली चलती है। तो सीसी प्रणाली के अंतर्गत जो अपन एस I Q एक कार्यक्रम चल रहा है, एस I Q E, इस कार्यक्रम के अंतर्गत स्टेट लेवल पर एक एजुकेशन क्वालिटी मेंटेन करने के लिए कार्यक्रम चल रहा है। इसमें तीन कार्यक्रम चलते हैं। एक कार्यक्रम का नाम तो है सी सी ई, एक का नाम है सी सी पी, एक का नाम है ए बी एल। दोबारा सुन लीजिए, इसका नाम है state initiative for quality education, राज्य गुणवत्ता शिक्षा पहल। राज्य गुणवत्ता शिक्षा पहल कार्यक्रम कक्षा एक से लेकर पांच तक चल रहा है राजस्थान में। फर्स्ट ग्रेड में प्रश्न भी आया था, फुल फॉर्म पूछी गई थी। इसमें तीन कार्यक्रम चलते हैं। एक तो कॉम्प्रेहेंसिव एंड कंटिन्यूस इवैल्यूएशन, सतत एवं समग्र मूल्यांकन, यानी सीसी चलती है। इसके साथ साथ में चलता है इसमें सीसीपी, चाइल्ड सेंटर्ड पेडागोजी, यानी बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र, यानी शिक्षा शास्त्र पूरा का पूरा बच्चे पर केंद्रित होना चाहिए। और एक कार्यक्रम चल रहा है एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग, गतिविधि या क्रियाकलाप आधारित शिक्षण। ये तीनों कार्यक्रम जो है एस I Q के, इस एस I Q के अंतर्गत है हर बच्चे का एक निश्चित अवधि के बाद में पोर्टफोलियो बनाया जाता है। तो एक तीन महीने की, छह महीने की या बारह महीने की, इस प्रकार से अलग अलग टुकड़ों में विभाजित बच्चे की एक निश्चित समय में जो परफॉर्मेंस होती है एकेडमिक और नॉन एकेडमिक के अंदर या एजुकेशन या को एजुकेशन में, उस उपलब्धि को सामूहिक रूप से अपन क्या कहते हैं, पोर्टफोलियो कहते हैं। तो ये सीसी के अंतर्गत वर्तमान में प्रचलन में है, हर बच्चे का पोर्टफोलियो है, एक निश्चित अवधि के बाद में तैयार किया जाता है। <clears throat> तो इस प्रकार से अपन ने मूल्यांकन की जो गुणात्मक प्रविधियां हैं वो सारी पढ़ ली हैं और इसी के साथ में अपना मूल्यांकन का टॉपिक आज कंप्लीट हो गया है। इस आठवें वीडियो के साथ में मूल्यांकन में देखो अपन मैं एक बार फिर आपको याद दिला देता हूँ, मूल्यांकन में अपन ने मूल्यांकन का अर्थ है, मूल्यांकन की प्रविधियां हैं, चरण वगैरह हैं, सब कुछ पढ़ लें। अच्छे मूल्यांकन की जो विशेषताएं हैं वो भी पढ़ ली, सामान्य प्रक्रियात्मक विशेषताएं पढ़ ली, मापन पढ़ लिया पूरा, मापन के संबंधी आकलन पढ़ लिया, आकलन, मापन, मूल्यांकन, इन तीनों की कंप्लीट बातें अपन इसमें कर चुके हैं। तो आठ वीडियो के अंदर आपका एक टॉपिक है। मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि ये जो टॉपिक है मापन, मूल्यांकन और आकलन। ये लेवल फर्स्ट, लेवल सेकंड सबके लिए महत्वपूर्ण है और ये केवल न केवल शिक्षा शास्त्र में बल्कि ये सब्जेक्ट में भी आते हैं, क्योंकि इस टॉपिक में से लगभग तेरह से पंद्रह के बीच में प्रश्न आते हैं, तेरह से पंद्रह के बीच में प्रश्न आते हैं, इसलिए इससे महत्वपूर्ण कोई टॉपिक दूसरा नहीं हो सकता। लेकिन ये टॉपिक अभी तक पूर्ण तभी होगा जब आप इसके दो चीज़ और पढ़ेंगे। एक तो उपलब्धि परीक्षण बचा हुआ है और एक बचा हुआ है इसके अंदर सतत एवं समग्र मूल्यांकन, सीसी और उपलब्धि परीक्षण, इसी यूनिट में दो टॉपिक और हैं। अगली क्लास जब अपन शुरू करेंगे तो उसमें पहले उपलब्धि परीक्षण, जिसमें इससे जुड़ी हुई कुछ बातें शेष रह गई हैं, जैसे अच्छा मूल्यांकन पेपर कैसे बनाएं, ठीक है, ब्लूप्रिंट क्या होता है, उपलब्धि परीक्षण कितने प्रकार के होते हैं, वस्तुनिष्ठ में, ऑब्जेक्टिव में, सब्जेक्टिव में अंतर वगैरह क्या होते हैं, इन सारी चीज़ों पर अपन उपलब्धि परीक्षण के अंदर चर्चा करेंगे। आज की क्लास को अपन यहीं समाप्त करते हैं। नमस्कार।